हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो हम बात करने वाले हैं B.Com के बारे में, bachelor of commerce degree programme और डिग्री ऑनर्स के बारे में, B.Com ऑनर्स और B.Com जनरल यानी कि B.Com प्रोग्राम के बारे में कंप्लीट डिटेल आपको आज की इस वीडियो में मिलेगी। जैसे Eligibility क्राइटेरिया क्या है, Fees क्या रहेगी, चाहे हम रेगुलर की बात करें, ओडीएल की बात करें या आपके ऑनलाइन प्रोग्राम की बात करें, कोर्सेज किस प्रकार से रहेंगे, Eligibility क्राइटेरिया क्या रहेगी इग्नू के अंदर, डीयू के अंदर, इसके अलावा ड्यूरेशन ऑफ प्रोग्राम, एडमिशन कैसे लेना है और जॉब वगैरह अपॉर्चुनिटीज़ क्या रहेंगी इन फ्यूचर के लिए अगर आप ये कोर्स करते हैं तो, और कहाँ से करना ये कोर्स बेस्ट रहेगा, किसका मटेरियल अच्छा है, किसका बेकार है या फिर अप टू रिमार्क नहीं है। आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल आपको देखने को मिलेगी। अगर आप इन फ्यूचर या फिर अभी B.Com जी कर रहे हो या फिर करने के बारे में सोच रहे हो तो आपके लिए आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो का एंड तक जरूर से देखें। साथ ही चैनल पहली बार आई हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आई स्टैंड बात करते हैं B.Com जी यानी कि बैचलर ऑफ कॉमर्स प्रोग्राम और ऑनर्स डिग्री प्रोग्राम के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करें कि ये ओवरऑल प्रोग्राम में है क्या, तो ये एक कॉमर्स का डिग्री प्रोग्राम है जो कि आपको ग्रेजुएशन की डिग्री प्रोवाइड करता है। चाहे आप जनरल की बात करें, B.Com जी या फिर B.Com प्रोग्राम जो कि आपके ड्यू में कंसीडर किया जाता है, या फिर ऑनर्स डिग्री प्रोग्राम जो कि बैचलर ऑफ कॉमर्स में रहता है, उसकी हम बात करें। अब यहाँ पे बात आती है मुख्यतः कि अगर आप इग्नू से एडमिशन लेना चाहते हैं, ऑप्शन क्या-क्या अवेलेबल हैं। अगर आप ड्यू से एडमिशन लेना चाहते हैं इस कोर्स के अंदर तो क्या-क्या ऑप्शन है और कहाँ पर कैसे अप्लाई करना होगा। First of all eligibility criteria की बात आती है। ड्यू के अंदर बात करें तो Eligibility आपकी थोड़ी डिफर हो जाती है बिकॉज यहाँ पर क्राइटेरिया अलग-अलग है। जैसे कि आपको पता है अब मेरिट बेस्ड, इसके अलावा आपका सीयूडी एग्जाम के तहत आपके एडमिशन कंडक्ट होते हैं। सभी का आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो लिस्टेड निकाली गई हैं उसके अकॉर्डिंग आपकी मार्क्स गिवन है कि इसमें कितने मार्क्स आपको चाहिए। सबसे हाईएस्ट आप देख सकते हैं एसआरएम का है, एसआरसी सॉरी एसआरसी का अमूमन कॉमर्स के लिए भाई जाता ही है। बाकी भी आप देख सकते हैं शहीद भगत सिंह कॉलेज, इनका भी रैंकिंग हाई है और यहाँ पे भी आप देख लीजिए कॉमर्स में अगर आपको एडमिशन लेना है तो यहाँ पर ये हाई प्रायोरिटी रहते हैं। मोस्टली मेरे according S R C first priority रहती है स्टूडेंट की, अगर आप उनको कॉमर्स यानी बैचलर डिग्री चाहिए।
ड्यू के अंदर से, तो वो मोस्टली एसआरसी को प्रेफर करते हैं। आगे हम बात करते हैं इग्नू के अंदर क्या क्राइटेरिया है, बिकॉज यहाँ पे तो सीयूडी एग्ज़ाम हो गया। इग्नू के अंदर बात करें तो आपकी प्लस टू कंप्लीट होना चाहिए और यहाँ पे और कोई क्राइटेरिया नहीं मांगी गई है। प्लस टू कंप्लीट है, आप अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप BCom ए एफ की बात करें जो कि आपका है bachelor of commerce accountancy and finance, वहीं इग्नू में आपका BCom जी भी है, BCom bachelor of bachelor of commerce general, उसमें भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं, उसकी Eligibility क्राइटेरिया बहुत सिंपल है, प्लस टू आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। अब सवाल उठता है प्रोग्राम की ड्यूरेशन, मीडियम और भी कई सारे पॉइंट्स पर। ड्यूरेशन की बात करें तो ड्यूरेशन दोनों में सेम है, थ्री ईयर आपकी मैक्सिमम नहीं मिनिमम टाइम है इग्नू के अंदर, मिनिमम थ्री ईयर है जिसमें आप कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि हम सारे कोर्सेज को दो साल में कर लें या एक साल में तो हमारी डिग्री मिल जाएगी, नहीं, मिनिमम टाइम पीरियड आपका थ्री ईयर है जो कि आपको कंप्लीट करना होगा। मैक्सिमम आप इग्नू के अंदर अगर एडमिशन ले रहे हो तो फाइव ईयर में कंप्लीट कर सकते हो अपनी इस डिग्री को। इसके अलावा मीडियम की बात करें तो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में ये अवेलेबल है कोर्स, तो आप अप्लाई कर सकते हैं रिस्पेक्टिव योर मीडियम। ओके, आगे बात आती है कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर। Fees की बात कर ली जाए, बिकॉज Fees एक अहम रोल अदा करती है। इग्नू में बात करें आपकी BCom जी की, यानी कि BCom bachelor of bachelor of commerce general की, तो इसकी जो Fees है वो ईयरली है आपकी four four thousand two hundred rupees one year की Fees है। वहीं ड्यू की बात करें, बट उससे पहले ऑनलाइन मोड की भी Fees एक बार देख ली जाए और दूसरे प्रोग्राम की भी। तो यहाँ पर जो Fees है BCom ए एफ की बात करें तो इसकी Fees थोड़ी अलग है। अगर आप प्रोग्राम Fees की बात करें तो एट थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ है, वहीं रजिस्ट्रेशन Fees आपकी एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं जो आपको समझनी है। ऑनलाइन मोड की बात करें तो यहाँ पर भी Fees आपकी डिफरेंट है। ओवरऑल Fees आपकी ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है। इसके अलावा वन ईयर की Fees अगेन सेम है, यहाँ पर कोई बदलाव नहीं है आपकी, बस जो Fees है थ्री हंड्रेड वो इंक्लूड यहाँ पे दिखा रही है। ओके, अब ड्यू की बात कर ली जाए कि यहाँ पर Fees क्या रहेगी, अगर आप BCom यहाँ से करते हैं ड्यू की ओर से तो आपकी Fees क्या रहेगी। तो यहाँ पर मेन बात यह है कि जो Fees रहती है वो आपकी ओवरऑल आपकी जो कॉलेजेस हैं उनकी डिफरेंट रहती है। जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी क्लियर आउट किया, आप यहाँ पे लिस्ट देख सकते हैं। एनुअल Fees ये गिवन है अलग-अलग कॉलेजेस की। जैसे आचार्य नरेंद्र देव कॉलेज की हम बात करें तो यहाँ पर BCom की ऑनर्स है जिसकी Fees है आपकी अनरिजर्व, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस माइनॉरिटीज़ के लिए seven thousand nine hundred sixty five rupees annual fees है आपकी। वहीं हम बात कर लेते हैं एक और महत्वपूर्ण कॉलेज जो कि एसआरसी है, उसमें फ़ीस क्या है, because वो ज़्यादातर स्टूडेंट की प्रायोरिटी रहता है। बाकी आप अलग से जो भी कॉलेज आप देखना चाहें उसकी पता कर सकते हैं। मेरी दिलचस्पी एसआरसी को लेकर है, जिसकी हम फ़ीस एक बार देख लेते हैं, because mostly student का वो प्रायोरिटी रहता है अगर वो कॉमर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो। ओके, अभी तक तो काफ़ी लिस्ट है आगे। ओके, फाइनली हमें मिल चुका है एसआरसी। तो इसकी फ़ीस की हम बात करें B.Com ऑनर्स की तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ आपकी फ़ीस है वन ईयर की। बाकी एससी की बात करें तो fourteen thousand nine hundred five and S T की भी सेम है। वहीं पीडब्ल्यू की बात करें तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ फ़ीस है। ओके, तो ये फ़ीस स्ट्रक्चर है आपका एसआरसी की। तो आप बाकियों की फ़ीस अगर देखना चाहते हैं तो इस लिस्ट में देख सकते हैं। लिंक मैं बेसिकली Telegram पे शेयर कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इजीली देख पाएंगे। आगे हम बात करते हैं कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर, एडमिशन कैसे लेना है। अगर आप डीयू में एडमिशन लेना चाहते हैं इस कोर्स के अंदर तो आपको सीयूईटी एग्जाम क्रैक करना होगा, उसके बेसिस पे आपका एडमिशन होगा। वहीं इग्नू में सिंपल प्रोसीजर है, ऑनलाइन आप एडमिशन ले सकते हैं। अभी फ़िलहाल जुलाई 2023 सेशन के लिए एडमिशन ओपन है, 15 जुलाई 2023 लास्ट डेट है, आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको एडमिशन लेना होगा इग्नू की मेन वेबसाइट पर, चाहे आप ओडीएल में लेना चाहें या फिर आप ऑनलाइन माध्यम से एडमिशन ले सकते हैं। आपको पोर्टल पे आके अपना यूज़र आईडी से अपनी पूरा रजिस्ट्रेट करना पड़ेगा, उसके बाद में जो प्रोसीजर है उसे फिल करना है। कैसे करना है उसके लिए वीडियो लेक्चर आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, उसे आप देख सकते हैं। आगे हम बात करते हैं कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट्स के बारे में, जैसे अगर ये कोर्स आप लोग करते हो तो इसका बेनिफिट अल्टीमेटली होने क्या वाला है, मीन्स uh, इसका बेनिफिट आपको क्या मिलेगा, जॉब क्या क्या रहेंगी, करियर ऑप्शन क्या क्या हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट जो ऑप्शन आपके लिए क्रिएट हो जाता है वो है कि आप एलिजिबल हो जाते हैं सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए, बिकॉज यहाँ पे आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो रही है। तो ग्रेजुएशन का बेसिक मीनिंग आपकी कई सारी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं, जैसे यूपीएससी है, एसएससी के तो बहुत सारे एग्जाम आप ट्वेल्थ बेस पे भी दे सकते हैं, ग्रेजुएशन वाले जो एग्ज़ाम है वो भी आप अब दे पाएंगे। इसके अलावा हम बात करें कुछ और भी प्रोग्राम है जो आप कर सकते हैं, जैसे एमबीए है, एमकॉम है, सी है, सी एस है। इसके अलावा कुछ और जो जॉब प्रोफाइल रहते हैं जैसे सी एफ ए है, बी ए टी है, सी एम ए है, सी पी ए, बी एड आप कर सकते हैं। इसके अलावा एफ आर एम है, बहुत सारे कोर्सेज हैं जो आप कर सकते हैं, बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो B.Com के बाद आपके लिए ओपन हो जाती हैं। तो अगर कोई ये कहता है कि B.Com के बाद ऑप्शन नहीं है तो उनको कहिए कि बहुत सारे ऑप्शन हैं और आप उनको गिनाइए कुछ एग्जाम्पल।
तो ये ऑप्शन है। और जॉब की सैलरी की बात करें तो सैलरी भी आपकी काफ़ी अच्छी रहती है और ये सभी में वेरी करती है, बिकॉज मैंने कई सारे प्रोग्राम की बात की है। इसके अलावा डिजिटल मार्केटिंग है और अभी के टाइम पे कई सारे न्यू कोर्सेज भी आने वाले हैं जो आपके लिए नए रास्ते खोलेंगे। ओके, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। बाकी अगर आपको कोर्सेज़ के विषय में जानना है तो इग्नू के अंदर जो कोर्सेज अवेलेबल हैं उनकी संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाती है, इसे आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल आज हमने बात की BCom जी और BCom ऑनर्स के बारे में, डीयू और इग्नू से हमने बात की। देखिए फर्स्ट प्रायोरिटी में अगेन यहाँ पे यही कहूँगा कि अगर आपको रेगुलर में ऑप्शन मिल रहा है तो फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी रेगुलर होनी चाहिए। अगर आपको ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है, एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं रेगुलर में, कोई भी रीज़न हो सकता है एक्स वाई जेड, तो आप लोग इग्नू प्रेफर कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद भी आपके पास में कई सारे और ऑप्शन खुल जाते हैं, तो टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आपको रेगुलर नहीं मिलता है तो आप इग्नू ट्राई करें, इग्नू से कर सकते हैं। इसके अलावा सोल में भी आपका ये ऑप्शन है, तो सोल से भी आप कर सकते हैं। तो ये थी आपकी BCom यानी कि Bachelor's Of Commerce के बारे में संपूर्ण जानकारी। होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी या सजेशन पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।